हेलो एब्रवान कैसे हो आई होप गाइस अच्छे होंगे यह जो रेडिंग करने चाहरी हूँ यह नो कॉंटक्ट वालों के लिए है अगर आप नो कॉंटक्ट सिच्वेशन में हो आपके पार्टर के साथ आपका सेप्रेशन चल रहे है नो कॉंटक्ट में हो जानना चाहते उनके लाइब में क्या चल रहा है वो किस इनर्जी में है आपके बारे में क्या है उनका सोच यही जाने की कोशिश करेंगे हम इस रेडिंग में तो चले खुद कौन से कनेक्ट केज़े आप साथ में उनिवर्शन प्रेश जरूर कर लिजएगा कि वो आपको इस रेडिंग में आपके पार्टनर क्या सोचते हैं आपके बारे में जैंसे आपकी बातचित नहीं हो रही है जैंसे आप नो कॉन्टैक्ट में हो बातचित करना भी चाहते हैं कि नहीं अभी तक क्यों नहीं किया है उन्हों नहीं क्या आज की दिन या कुछी दिनों में आप दुनों के वीज बातचीत होगी क्या है उनकी फीलिंग्स और सोच आप क्या लै किसे एरिया उफ लाइप में न्यू बिगनिंग क्या है इन होने ऐसा चांसे से यूनिवर्स मुझे बता है इनके पार्टनर का सोच क्या है मेरे वीवर्ष को लेकर क्या सोच रहे हैं करेंड ले इनके पार्टनर इनके बारे में लेजी नेश्ट ओके रिबिल एरिस हो शकती है ये एक एंसल स्कॉर पर पाइसिस हो शकती है यूनिवर्स मुझे बता है इनके पार्टनर की फीलिंग्स क्या है क्या है इनके पार्टनर की सोच, receptivity ओके universe मुझे बता है इनके पार्टनर की feelings क्या है मेरे वीवर्ष को लेकर fighting क्या सोच च्रेंड के पार्टनर मेरे वीवर्ष के बारे में conditioning ओके Gemini लिब्रेक वेरियस है यहाँ पर क्या अपरी कौन है, Leo है Aries है यहाँ पर universe मुझे बता है इनके पार्टनर की feelings क्या है मेरे वीवर्ष को लेकर compromise मुझे ऐसा दिखाई दे रहे हैं आपकी पार्टनर सबसे पहले तो मुझे laziness वाल energy में दिखाई दे रहे है यानि कि आपसे बाचीत हो रही है नहीं हो रही है right now in के लिए उतना matter नहीं करता ठीक है कोई tension tension में नहीं है मैं नहीं देख पारी हूँ बहुत ज़दा tension में है, anxiety में है बाचीत नहीं हो रही है तो महुत tension ले रखाई नहीं हो रहे हैं आपके पार्टनर जब चाहे तब आपके लाइफ में जा सकते हैं आशकते हैं मिलकुल आप इनको accept करोगे यहां पर emotions है, प्यार है आप दोनों की बीच कोई situation ज़रूर इनको रोक रहे है जिसके वज़ा से आपके पार्टनर ठहरे हुए है contact नहीं कर रहे है यह पता नहीं लगने देना चाहते है किसी third party को कि यह आपके touch में है, contact में है यह दिखाना चाहते हैं उनको कि उन्होंने आपको let go कर दिया है आपसे move on कर लिया है ठीक है, मैं ऐसा देख पार हूँ कुछ लोगों खेले और कुछ लोग ले मुझे ऐसा दिखाई दे रहे है आपके partner काफी powerful energy में है जहाँ पर कोई चाहता है कोई नहीं चाहता है आप दोनों साथ में रहो, ना रहो इनको फर्क नहीं पड़ता बस यह आपको चाहते हैं यह important है आप इनको चाहते हैं आपको चाहते हैं यह चीज मैटर करता है और कोई चीज माइन ही नहीं रखता यह निकले तो यह तो खुले आम मैं देख पा रही हूँ आपका पीक वालपेपर लगा रखा है इन होने और ऐसे दिखाते हैं कि आपसे बात करे हैं इधर मुझे आपसे नाराज दिखाई दे रहे हैं पर किसी को दिखा रहे हैं कि आपसे बात करें हैं आप दोनों के बीच सब कुछ सही है पैच अप हो गया आप दोनों का किसी को गुश्चत दिलाने वाला काम मुझे करते वे दिखाई दे रहे हैं ठीक है पर अधर आप से बात करने में ऐसा भी नहीं देख पाने उपर किसी दिखाज जरूर आप दोनों की विजबाचीत हो रही है, आप दोनों साथ आगे हो, तो इनरसी मुझे मेर रहा है, आपके पार्टनर की फिलिंग्स देखूं, आपके लिए क्या है, तो पॉसिटिव है, आपके पार्टनर कुछ बातों को लेकर मुझे नाराज आप से दिखाई देने है, आप अपने, मुझे ऐसा दिखाई दे रहे हैं कि हो सकता है कि आपने कोई पिक्चर अपलोड कर रहा है, डीपी रखा है, स्टोरी रखा था, स्टेटस रखा था, जिसमें बहुत खुबशूरत लग रहे हो, जिसमें आपने रिवीलिंग ड्रेस पहना था, जो बाडी को ए अगर आप मैन हो तो ऐसा मैं देख पा रही हूँ, ठीक है, उबर खाऊ, गलत नहीं समझ नहीं, ठीक है, मैं रिडिंग में देख पा रही हूँ, तो आपकी पार्टनर को ऐसा लग रहे है कि ये क्या है, अंग प्रदरशन क्यों कर रहे हो आप, इनको गुश्चा रहे है आ ऐसा ना करो आप, ठीक है, ये नहीं चाहते, इस तरह से इनके अलावा आपको कोई और देखे, किसी और का मन आपके और कुछ और हो, ठीक है, ये बिल्कुल नहीं चाहते, तो मैं ऐसा देख पा रही हूँ, आपने कुछ कोश्ट किया था, टीपी वगेरा रखा है, जिसमे आपकी बॉडी एक्स्पोस हो रही है, तो आपके पार्टनर को गुष्टार इनको ऐसा लग रहे है कि आप जान बुझ कर इनको गुष्टा दिलाने के लिए ऐसा कर रहे हूँ, ठीक है, तो ऐसा आप मत करो, नहीं तो भढ़केंगे बहुत आपकर, जब भी कॉन्टेक्ट इनके गुष्टा का सामना आपको करना पड़ेगा, ठीक है, तो यह मुझे फाइट करने वाले मुड में दिखाई दे रहे हैं, वहीं आप भी कम नहीं हो, आप मुझे गुष्टा में दिखाई दे रहे हैं, तो आप चूप चाप रह लोगे, आप सुन लोगे, ऐसा भी न कोई एक DM, कोई एक DF वाले एनर्जी में मुझे दिखाई दे रहे हैं, कोई काफी Nurturing है, Softness है, और कोई एक Root Energy, Dominating Energy में मुझे दिखाई दे रहे हैं, Controlling Energy में, तो दोने एक दुसरे को पूरा करते हो, दोने एक दुसरे को Complete करते हो, दोने एक दुसरे को Perfect मुझे दिखाई जिर हो, पर at the same time वह आप दोनों को यह काफी तेज गुष आता है, ठीक है, जो कि आप दोनों के वीज, Problems को बढ़ी कर देता है, Problems को बढ़हा देता है, राइट मॉप के Partner का Situation देखूं, तो इन होने किसे Situation में खुद को ढाला है, ढालने की कोशिश कर रहे हैं, किसी से Fight करने की जुरत है, इस व्यक्ति को कहीं से निकलने की जुरत है, यह खुद को Cool and Come रखने की कोशिश कर रहे हैं, पर किसी पर बहुत भड़कियों मुझे दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि मैंने कहा कि किसी को जान बुच कर गुश्य दिलाने की कोशिश कर रहे हैं, किसी को जैलस फिल कर आ रहे हैं, किसी को ऐसे दिखा रहे हैं, कि आप से बहुत प्यार करते हैं, आप दोनों साथ आगे हो, तो किसे से आपके Partner मुझे बहुत नार में हैं आपके पार्टनर ठीक है जैसे उनसे थोड़ा सा में स्टेक्स होता है गलती करते हैं वैसे बिल्कुल कि फाइट करने वाले नर्जी में आज आएंगे और महां से निकलेंगे ठीक है यह मुझे इनके अनर्जी दिखाई दी रहा है आपके लिए क्या है इनकी real true feelings तो आप attract करते हो इनको आज भी आप इनको वो देते हो जो इनको कहीं से नहीं मिलता ठीक है, आप इनको प्यार देते हो, शपोर्ट करते हो, उनका ख्यार रखते हो आप बेश्ट हो, ठीक है, आप सबसे बेश्ट हो, आप वही हो जो इनको चाहिए ठीक है, आप जैसा कोई नहीं है, इनकी नज़रों में और इनको ऐसा लगते है आप इनके ही रहोगे, चाहे खुछ भी हो जाए आप इनसे दूर जाही ने सकते हैं, ठीक है आप इनको accept कर लोगे, हाँ fight होगी आप दोनों की भी आप काफी गुषा हो सकते हो, नाराज हो सकते हो, पर इनसे प्यार बहुत करते हो तो आप इनको accept कर लोगे, ये इनका energy है, ठीक है? अगर ये delay करते हैं आने में, ये third party में अगर हैं, तो third party को cut off करके आप की और आते हैं, तो बिल्कुल आप accept कर लोगे, क्योंकि आप इनको प्यार करते हो, ये आपके partner की feelings मुझे दिखाई दे रहा है जब आप दोरो no contact में हो ना, तो इनको ऐसा लग रहे हैं, आप जान बुझकर इनको sedios करने की कोशिश कर रहे हो, आप attract करने की कोशिश कर रहे हो, कुछ ऐसा कर रहे हैं, जिसे person sedios हो रहे हैं आप से, ठीक है? ये इनका सोच मुझे दिखाई दे रहे हैं, आपको लेकर और क्या है इनकी feeling से कर लेते हैं, आपके बारे में क्या सोचते हैं, ये क्या सोच रहे हैं? यूनिवर्श मुझे बताए, no contact में इनके partner की feelings और क्या है मेरे विववर्श को लेकर? जब बात्चित नहीं हो रही है तो क्या सोचते हैं इनके पार्टनर मेरे विवर्ष के बारे में क्या है इनके पार्टनर की रियर टूव फीलिंग्स मेरे विवर्ष खुले कर सेविन ओफ वांट्स इन्होंने ब्लॉग एजस क्रियेट किया है आपको ब्लॉग किया ऐसा हो शकते हैं रिसन थर्ड पार्टी है काईश ठीक है शादे शुदा है या कुछ हो रहे हैं इनके लाइक में या किसी ने भढ़काया है कोई इनको मेनिकुलेट करने की कोशिश कर रहे है आपसे दूर रखने की कोशिश कर रहे है कोई भढ़कार है इनको ये एडवाइस दे रहे है सलाह दे रहे है कि आपसे दूर रहे है इनको दूर रहना चाहिए आपके पार्टनर को कोई भढ़कार है मुझे ऐसा नर्जी म वैक्तिन से बहुत म्यार करता है, करती है, जिनके साथ कुछ सपने देख रखा था, आज उनके साथ इंड होके है, उनके साथ सेपरेशन में है, उनके साथ no contact में है, इनको hurt होता है, ठीक है, इनको hurt होता है क्योंकि आपके साथ कोई अलग ही सपना देखा था इनों sagte आपके पार्टनर किसी का बात जरूर मान रहें कहीं पर compromise कर लिया है बट आपके partner आज भी आपसे प्यार करते हैं आपके लिए emotions रखते हैं आपके साथ एक happy family चाहते हैं ठीक है जिस व्यक्ति के साथ जिस person के साथ इन होने dream देखा happy family का खौब देखा जिनके साथ happy family चाहा हमेशा future देखा आज उनके साथ contact म नहीं है तो इनको hurt होता है इनको दर्द होता है कभी कभी ऐसा लगता है starting में तो ऐसा लगता है कि सब कुछ खतम हो क्या है कोई hope नहीं है कोई खुशी नहीं है जिन्दगी में बस darkness है अंधिरा है मैं तोट चुका हूं तोट चुकी हूं इस वाल energy में रहे हैं ठीक है पर अ अब आपकी partner ने खुद को सम्हाला है पर जब भी आपको याद करते हैं आप दोनों का शाथ रहना घुमना फेलना आप दोनों का time spend करना जो आप दोनों ने dream देख रखा है आप दोनों का बात करना हुशना मुस्कुराना शाथ में वो सब याद करके hurt feel करते हैं ठीक है कही नहीं कहीं आज भी इनकी चाहत है आपके साथ कुछ हो आपके साथ family बने आपसे शादी हो जो blockages है वो दूर हो और आपका रिष्टा हिल हो यूनिवर्श मुझे बताएं जो मेरे वीवर्श की partner है क्या मेरे वीवर्श को contact करेंगे जिनके बारे में मेरे वीवर्श शोच रहे हैं क्या वो वैक्ति कभी इनको contact करेंगे बताएं मुझे इंतिजार करेंगे आपको contact करेंगे मैं ऐसा कुछ नहीं देख पारी हूँ पर आपके इंतिजार जरूर करेंगे आपके partner आपके लिए जो emotions है जो प्यार है वो बरकरार रहेगा जबकि वक्त के साथ वो और भी जड़ा बढ़ेगा आपकी important समझेंगे वक्त के साथ समय का change होने का किसी के acceptance का इंतिजार करते मुझे दिखाई दे रहे हैं मुझे ऐसा लग रहे हैं आप दोनों आमने सामने आने वाले हो आप दोनों के वेज़ बाचित जरूर होगी चाहे आप करो चाहे ये करें आपके partner आपके सामने मुझे सेर को जुखाय हुए दिखाई दे रहे हैं हार मानते हुए दिखाई दे रहे हैं आप गुष्टा हो रहे हो नाराज हो रहे हो आप काफी गुष्टा कर रहे हो एक मान रहे हैं कि हम उसे गलती हुआ हैं तुम्हें जो भी सज़ा देना हैं दे सकती हो सकते हो क्योंकि मैंने तुम्हें हर्ड किया और मैं तुम्हें चाहता हूं चाहती हूं यह भी सच है तुम मुझे accept करते हो ना करते हो यह मुझे इंतिजार करना पड़ेगा तुम्हारी हां का यह तुम्हारे हां का तो मैं ready हूँ इस तरह के energy में आपकी partner है ठीक है universe मुझे बता हैं इनके partner के action क्या होगा इनके लिए खबर लेंगे आपके बार में पोस्ताच करते रहेंगे जाने की कोशिश करते रहेंगे आपके बारे में आपकी partner क्या चाहते हैं आपसे क्या चाहते हैं आपकी partner आपसे इस situation में आपसे क्या चाहते हैं आपकी partner कोई actions चाहती है new beginnings चाहती है new start चाहती है नए अपन चाहती है आपके तरब से action देखना चाहती है यह चाहती है आप नई शुरुवात करो इनके साथ ठीक है कुछ action लो आप इनके तरफ यह heartbroken है इनका दिल टूटा हुआ है ठीक है तो आप कुछ करो action आप लो आपके तरफ से action देखना चाहते है यह तो यह रही गाइस आपकी रेडिंग आई वो आपके लिए help बूर रही होगी यहाँ पर मुझे सारे सेंस दिखाई दे रहे है एरिस विव सेचिटरियर्स, तौरश, वर्गो, क्याप्रिकॉर्ण, कैंसर, स्कॉर्प्यो, पैसीज और सिमिनाई लिप्रेक विडियर्स इस्पेशली है यहाँ पर एरिस, वर्गो, तौरश, क्याप्रिकॉर्ण लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर के जेगा, बाई, टेक क्यार